हेलो मेरे प्रिय छात्रों और सहपाठियों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूट्यूब वीडियो क्लास में। यह वीडियो बिहार बोर्ड कक्षा आठ के अंग्रेजी विषय पर है, जिसमें अध्याय नौ सिक्किम का अध्ययन करेंगे। इसके पहले के सभी पाठों को मैं इसी तरह वीडियो के माध्यम से पढ़ा चुका हूं, जिसे आप मेरे चैनल के इंग्लिश वाले playlist में जाकर पढ़ सकते हैं। वहां आपको क्लास आठवां, नाइन्थ और टेंथ का मैथ से संबंधित भी कुछ वीडियो मिल सकते हैं। ये है चैप्टर नाइन सिक्किम, जो हमारे भारत देश का एक पूर्वोत्तर पहाड़ी राज्य है। इसी के बारे में आज पढ़ेंगे। यूँ तो हमारे इस भारत देश में अट्ठाईस राज्य हैं, उन्हीं में से एक है सिक्किम। यह राज्य भारतीय मानचित्र में कहाँ है, यहाँ के वातावरण, इसकी चौहदी, यहाँ के लोगों के रहन सहन तथा इस राज्य की स्थापना इत्यादि के बारे में इस चैप्टर में आज हम लोग विशेष रूप से पढ़ेंगे तथा इस पाठ के सभी tuff word मीनिंग को भी हम आपको नोट करवाएंगे। तत्पश्चात इस चैप्टर के सभी क्वेश्चन आंसर भी हम आपको लिखवाएंगे। सो आप मेरे साथ इस वीडियो में अंत तक बने रहें और वर्ड मीनिंग नोट करने के लिए पेन पेपर साथ में अवश्य ले लें, ठीक है। पाठ में आगे बढ़ने से पहले ये जो पीला रंग का बॉक्स है वार्मर, इसे थोड़ा पढ़कर समझते हुए आगे बढ़ेंगे। तो इसमें लिखा है, have you ever visited a mountainous state? क्या कभी आपने एक पहाड़ी इलाका या किसी पहाड़ी राज्य का भ्रमण किया है? इफ यस, अगर हाँ, tell class about its people, food habits, dresses, climate etc. तो अपने क्लास साथियों से मिलकर वार्तालाप करें इसके बारे में, वहाँ के लोगों के बारे में, वहाँ के खान पान, वहाँ के रहन सहन, वहाँ के पोशाक तथा वहाँ के जलवायु इत्यादि के विषय में, जो कि हमारे यहाँ से भिन्न होता है वहाँ का। तो ये सब कैसा होता है इस बात पर थोड़ा डिस्कस करें। इस वार्मर के कुछ tuff word मीनिंग है जिसे आप लोग लिख लीजिए। लिखा है एवर का विजिट मतलब यात्रा, माउंटेनस मीन्स पहाड़ी, स्टेट मीन्स राज्य, हैबिट मीन्स आदतें, ड्रेसेज मीन्स पोशाक या पहनावा, क्लाइमेट मीन्स जलवायु। इस पाठ में आगे बढ़ने से पहले सिक्किम को थोड़ा हम लोग भारतीय मानचित्र पर देख लेते हैं। मुझे आशा है कि आप लोगों ने भारतीय मानचित्र अवश्य देखा होगा। भारतीय मानचित्र पर जो है सिक्किम यही है। आपको सिक्किम के चौहद्दी में नेपाल उसके पश्चिम में है, भूटान पूरब में है, उत्तर में तिब्बत की पठारी है और दक्षिण में आपको दार्जिलिंग है। दक्षिण में दार्जिलिंग है जो हमारे पश्चिम बंगाल राज्य का एक जिला है। तो हम लोग इसको आगे पढ़ते हैं, समझ। इस चैप्टर में आगे बढ़ने से पहले इसके फर्स्ट पृष्ठ के इन दो पैराग्राफ के कुछ tuff word मीनिंग है जिन्हें आप लिख लें, फिर पाठ में आगे पढ़ेंगे, अच्छे से हिंदी ट्रांसलेट करते हुए पढ़ेंगे। वर्ड मीनिंग है आपका टीनी, टीनी मीन्स छोटा, हर्ट मीन्स गोद में, ईस्टर्न मीन्स पूर्वी, हिमालय हिमालय पहाड़, बाउंडेड मीन्स घिरा हुआ, तिब्बतन प्लेटू मीन्स तिब्बत का पठार, चुंबी वैली चुंबी का घाटी, किंगडम राज्य, बिकम मीन्स बन गया, इनहेबिटेंट्स मीन्स निवासियों, पॉपुलेटेड मीन्स आबादी वाले, कॉम्बिनेशन मीन्स मेल या मिलावट, देयरफॉर मीन्स इसलिए, पैलेस मीन्स महल, रेफरेंस मीन्स संदर्भ में, बिल्ड मीन्स बनाया गया, रूलर मीन्स शासक। लिखा है Sikkim is a tiny mountainous state in the heart of the eastern Himalayas.
यानी पूर्वी हिमालय के गोद में एक छोटा सा पहाड़ी राज्य है जिसका नाम है सिक्किम, ठीक है। It is bounded by the Tibetan plateau in the north. उत्तर में जो तिब्बत का पठार है उससे यह घिरा हुआ। अब देखिए ये सिक्किम जो है वो किन किन राज्यों से घिरा हुआ है वो यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। The Chumbi valley of Tibet and the kingdom of Bhutan is in the east. यानी कि पूरब में किससे घिरा हुआ है? चुम्बी वैली जो कि तिब्बत की है और भूटान देश की सीमा इसी राज्य से सटे हुए है। Nepal in the west and Darjeeling in the south. यानी पश्चिम में किस चीजों से घिरा हुआ है? नेपाल से घिरा हुआ है और अपने दक्षिण में ये दार्जिलिंग से घिरा हुआ है। अब ये दार्जिलिंग जो है वो भारत के ही एक राज्य पश्चिम बंगाल का एक सीमावर्ती पहाड़ी जिला है। तो ये सब इस राज्य की चौहदी है, यानी ये राज्य किन किन देशों और राज्यों से घिरा हुआ है ये सब हम लोगों ने जान लिया, ठीक है। In 1975 Sikkim become the 22nd state of India. सन 1975 में सिक्किम राज्य को भारत देश का 22वें राज्य के रूप में स्थापित किया गया। It has only five lakh forty thousand four hundred ninety three inhabitants. वहाँ के जो निवासी हैं उनके जनसंख्या के बारे में बताया जा रहा है कि 5,40,493 लोग वहाँ रहते हैं, जो कि अब कुछ बढ़ गया होगा, बहुत छोटा सा राज्य है इसलिए यहाँ की जनसंख्या कम है। And a total area of 7096 square kilometre. और इस राज्य का जो टोटल क्षेत्रफल है वह है 7096 स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है। Sikkim is the least populated state of India. Sikkim जो है वह भारत देश के सबसे कम जनसंख्या वाले सबसे छोटा राज्य है, ठीक है। सेकेंड पैराग्राफ में the word Sikkim is a combination of two word Su and Khim. जो सिक्किम शब्द है ना, ये दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है। क्या क्या है? सु और Khim. Su means new and Khim means palace और हाउस। यानी सु का मतलब होता है नया और खिम का मतलब होता है महल या घर। देयरफॉर इसलिए the word means new palace और हाउस। इस वर्ड का मतलब होता है नया महल या घर। चूंकि हम बार बार यह वर्ड बोल रहे हैं कि सिक्किम का मतलब होता है नया घर या महल, ये क्यों कह रहे हैं? In the reference to the palace built by the state first rulers Phunsukh Namgyal. महल के संदर्भ में एक महल वहां पर बनाया गया था, वहां के जो प्रथम शासक था ना उसके द्वारा बनाया गया था, जिसका नाम था फुनसुक नामग्याल, ठीक है, उसके द्वारा वो महल बनाया गया था। The Tibetan name of Sikkim is Dengjong which means the valley of rice. यानी तिब्बतन नाम जो इस राज्य का दिया जाता है वह है देंगजोन, है ना। तिब्बत भाषा में इसको देंगजोन बोला जाता है। देंगजोन का मतलब तिब्बत भाषा में क्या होता है? चावल की घाटी, है ना। अब इस दो पैराग्राफ के टॉप वर्ड मीनिंग पहले आप नोट कर ले, फिर पाठ को आगे हम लोग पढ़ेंगे। डिवाइडेड मीन्स बांटा गया, हेडक्वार्टर मीन्स मुख्यालय, रिस्पेक्टिवली मीन्स क्रमशः, कैपिटल मीन्स राजधानी, लिटरेरी मीनिंग मीन्स शाब्दिक अर्थ, हाई हिल मीन्स ऊंची चोटी, ऑफर्स मीन्स प्रस्ताव, मैग्निफिसेंट मीन्स शानदार, व्यू मीन्स नज़ारा या विचारों, स्नो कॉल्ड मीन्स बर्फ से ढका हुआ, हाईएस्ट पार्क मीन्स उच्चतम शिखर, रिगार्डेड मीन्स माना जाता है, गार्जियन मीन्स अभिभावक, डेटी मीन्स देवता। Sikkim is divided into four district which includes East Sikkim, West Sikkim, North Sikkim and South Sikkim. Sikkim जो है ना वो चार अलग अलग जिलों में विभाजित है, पूरब सिक्किम, पश्चिम सिक्किम, उत्तर सिक्किम और दक्षिण Sikkim. The district headquarters are Gangtok, Jengkha, Mangan and Namchi respectively. इन जिलों का मुख्यालय जो है वह क्रमशः गैंगटोक, गेंजिन, मंगान एंड नामची है। ये सब नाम जो है काफ़ी ध्यानपूर्वक आपको याद करना पड़ेगा क्योंकि यह थोड़ा कठिन शब्द है। Gangtok is the capital of Sikkim. Gangtok जो है सिक्किम की राजधानी है। Literally meaning a high hill. Gangtok का मतलब होता है ऊंची पहाड़ी। It's offer magnificent view of the snow clad Kanchenjunga. ध्यान दीजिएगा, जो गैंगटोक है उसके बारे में बताया जा रहा है कि वहाँ से बहुत ही भव्य नज़ारा देखने को मिलता है। किस चीज़ का? तो कंचनजंगा जो ऊंची पहाड़ी है जो बर्फ से ढकी रहती है उसका। The world's third highest peak which is regarded as the guardian deity of Sikkim, जो विश्व की सबसे ऊंची चोटी है और उसको सिक्किम के देवता के समान पूजा जाता है। ठीक है, अब इस नेक्स्ट पैराग्राफ चार और पाँच को पढ़ने से पहले इसके कुछ प्रमुख word meanings, tough word meanings हैं जिन्हें आप लोग आप नोट कर लें। फ्लोरा मीन्स वनस्पति, फना मीन्स पशु, स्ट्रीम मीन्स धारा, एंशिएंट मीन्स प्राचीन, मोनेस्ट्राइज मीन्स मठों, लेक मीन्स झील, इंक्लूड मीन्स शामिल, लार्ज नंबर मीन्स बहुत संख्या में, लियोपार्ड मीन्स तेंदुआ, मस्क डियर मीन्स कस्तूरी हिरन, कॉमन मीन्स समान, बियर मीन्स भालू, एमोंग मीन्स के बीच, बेस्ट ऑफ बर्डन मीन्स बोझ का पशु। Sikkim is rich in flora and fauna, streams, ancient monasteries and lakes. यानी सिक्किम जो है वहाँ वनस्पति और जीव जंतु प्रचुर मात्रा में है, स्ट्रीम यानी झरने भी हैं, एंशिएंट मोनेस्ट्रीज का मतलब होता है प्राचीन काल के मठ भी वहाँ पर हैं और बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर है, है ना। ये सारी चीज़ें आपको ध्यान देना है क्योंकि इससे रिलेटेड ही क्वेश्चन आते हैं। The flora of Sikkim includes the rhododendron, the state tree, orchid, fig, banana, sal tree and bamboo. अब यहाँ सिक्किम की वनस्पति की बात हो रही है, उसमें क्या क्या है, यानी सिक्किम की जो वनस्पति है उसमें रोडोडेंड्रॉन वहाँ की राजकीय पेड़ है, the state tree. Orchid, orchid का मतलब होता है रंग बिरंगे फूल। Fig, banana, sal tree and bamboo यानी फीग, केला, साल का पेड़ और बांस, ये सभी चीज़ें जो हैं ये वहाँ के वनस्पति में शामिल हैं। Oak, chestnut, maple, birch, Alder and magnolia also grow in large number. तथा oak, chestnut, maple, beech, alder और मैग्नोलिया बहुत मात्रा में विकसित होते हैं। The orchid Dendrobium nobile is the state flower of Sikkim. अगर कोई पूछे कि सिक्किम का राजकीय फूल कौन सा है तो उसका नाम है ऑर्चिड डेंड्रोबियम नोबेल। अभी तक हमने सिक्किम के वनस्पति के बारे में बात की, अब हम वहाँ के जीव जंतु के बारे में बातें करते हैं। The fauna of Sikkim includes the snow leopard and musk deer. यानी अब जो है सिक्किम के जीव जंतु जो है उसमें प्रमुख रूप से किन्हें याद किया जाता है तो बर्फीले तेंदुए उनको तथा द मस्क डियर यानी कस्तूरी हिरन, ठीक है। फिर आता है the bharal, the Himalayan tahr, the red panda, the Himalayan marmot, the serow, the goral, the barking deer, the common langur, the Himalayan black bear, the coal leopard, the marble cat, the leopard cat, the wild dog, the Tibetan wolf, the hog badger, the binturong, the jungle cat and the civet cat. ये सब वहाँ के जीव जंतु हैं। Among the animals more commonly found are yaks, mainly reared for their milk, meat and as a beast of burden. देखिए वहाँ पर जो सबसे ज़्यादा पालतू जानवर जो हैं याक है। इनको किस लिए पाला जाता है? मुख्य रूप से दूध के लिए, मांस के लिए और वजन ढोने के लिए इन्हें वहाँ पाला जाता है। अब आगे इस सातवें और आठवें पैराग्राफ को पढ़ने से पहले इसके कुछ tuff word मीनिंग हैं जिन्हें आप नोट कर लीजिए, उसके बाद हम लोग आगे इस पाठ को पढ़ेंगे। इंक्लूड मीन्स शामिल करना, फिजेंट मीन्स तीतर, रूस्टर मीन्स मुर्गा, वाल्चर मीन्स गिद्ध, ईगल मीन्स चील, पिजन मीन्स कबूतर, प्रीडोमिनेंटली मीन्स मुख्य रूप से, लेंगुआ फ्रैंका मीन्स समान भाषा, स्पोकन मीन्स बोला जाता है, अंडरस्टूड मीन्स समझना। The bird found in Sikkim include. अब हम सिक्किम के पक्षियों के बारे में जानेंगे कि वहाँ के कौन-कौन से प्रमुख पक्षियाँ हैं और क्या-क्या उनका नाम है। The Imphal pheasant, the crimson horn pheasant, the snow partridge, the snow rooster, the lammergeier and griffon vulture, as well as golden eagle, koel, plovers, woodcocks, sandpipers, pigeon, warblers and robins. ये सब वहाँ के पक्षियाँ हैं। इन सभी को भी आपको नाम से ही याद करना होगा। अब आगे, Sikkim is predominantly inhabitants by the Lepcha, the Nepali and the Bhutias. Sikkim में मुख्य रूप से लेप्चा, नेपाली और भूटिया लोग रहते हैं। Nepali is the lingua franca of Sikkim. Nepali Sikkim के मुख्य भाषा है। English and Hindi are also spoken and understood in most of Sikkim. English और हिंदी भी सिक्किम में अधिकांश लोग बोला जाता है और समझा भी जाता है। Other language spoken in Sikkim include Bhutia, Gurung, Lepcha, Limbu, Magar, Newari, Rai, Sherpa, Sunuwar and Tamang.
ये सभी क्षेत्रीय भाषाएं भी वहाँ पर बोली जाती है। अब आगे इस नौवें और दसवें पैराग्राफ का टॉप वर्ड मीनिंग पहले लिख लेते हैं, उसके बाद इसको हिंदी ट्रांसलेट करके पढ़ेंगे। रूरल मीन्स ग्रामीण, ग्रो मीन्स उगाना, कार्डेमम मीन्स इलायची, जिंजर मीन्स अदरक, हिल साइड मीन्स पहाड़ी में, प्रोड्यूसर मीन्स उत्पादक, मिनरल्स मीन्स खनिज, कॉपर मीन्स तांबा, लाइमस्टोन मीन्स चूना पत्थर, ग्रेफाइट मीन्स सीसा, माइका मीन्स अभ्रक, आयरन मीन्स लोहा, कोल मीन्स कोयला। सेलिब्रेट मीन्स जश्न, मेजर मीन्स प्रमुख, फेस्टिवल मीन्स पर्व, मोस्टली मीन्स ज़्यादातर, फॉलो मीन्स पालन या अनुसरण करना, एसोसिएट मीन्स साथी। देखिए अभी तक हमने सिक्किम के बहुत सारी चीज़ों के बारे में जाने, जैसे वहाँ के जीव जंतु के बारे में, वहाँ के पेड़ पौधे वनस्पति के बारे में, वहाँ के निवासियों के प्रमुख प्रजाति के बारे में, वहाँ के भाषाओं के बारे में। अब हम जानेंगे कि वहाँ के लोग किस चीज़ की खेती बाड़ी करते हैं, कौन सी उपज वहाँ होती है, यानी किसानी के बारे में जानेंगे। The people in the rural area grow cardamom, ginger, orange, apple, tea and orchids. तो वहाँ के गांव के लोग जो हैं वो कार्डेमम यानी इलायची, जिंजर मतलब अदरक, संतरा, सेब, चाय पत्ती और रंग बिरंगे फूल, तो इन सभी चीज़ों को वहाँ पर उगाया जाता है गाँव में। Rice is grow on the hill side of the southern area. तथा जो चावल की खेती होती है वह पहाड़ियों पर होती है वहाँ के दक्षिणी भागों में। Sikkim is the biggest producer of cardamom in India. अब देखिए यहाँ आपको एक महत्वपूर्ण जीके भी है कि सिक्किम जो है वह इलायची जो होता है उसका जन्मदाता भी है पूरे भारत में, और वहीं इलायची की सबसे ज़्यादा खेती भी होती है। The minerals mined in Sikkim are copper, dolomite, limestone, graphite, mica, iron and कोयला। देखिए यहाँ बहुत सारे खनिज पदार्थ भी मिलते हैं, जैसे तांबा हुआ, आपको चूना पत्थर हुआ, अभ्रक हुआ, लोहा हुआ, कोयला, ये सब यहाँ पर आपको खनिज पदार्थ के रूप में मिलते हैं। अब यहाँ देखिए इस आखिरी पैराग्राफ में इसमें सिक्किम राज्य में मनाए जाने वाले अलग-अलग त्योहारों के बारे में बताया गया है, जैसे the people of Sikkim celebrate major Indian festival such as Diwali and Dussehra. जैसे हमारे यहाँ दीपावली और दशहरा मनाया जाता है, उसी प्रकार सिक्किम में भी दीपावली और दशहरा मुख्य रूप से मनाया जाता है। As the people of Sikkim mostly follow Buddhism, the festivals celebrate here are associated with the Buddhist festivals. मतलब सिक्किम के ज़्यादा से ज़्यादा लोग बुद्धिज्म हैं, यानी बौद्ध धर्म को मानने वाले, तो वहाँ के अधिकतर त्यौहार जो होते हैं वो बुद्धिस्ट धर्म से जुड़े हुए रहते हैं। The popular festival they celebrate include, अब देखिए वहाँ के जो प्रसिद्ध त्यौहार हैं जो इस प्रकार हैं जिसको आपको नाम से ही याद करना होगा। लोसार, सांगा दावा, लाबाब दुईचीन, फांग लापसोल, ध्रुव का तेसी, बुमचू, लोसोंग, तिहार, दसायन एंड क्रिसमस।
तो इसी के साथ यह चैप्टर खत्म होता है, जिसे हमने खूब अच्छे से हिंदी ट्रांसलेट करके पढ़ा तथा समझा। अगर आपको हमारा ये पाठ प्रस्तुति अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे channel को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें तथा अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि हमारा उत्साह बना रहे और हम और अच्छे से अच्छे video आपके लिए बना पाएँ। अब इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर को बना लिया जाए। आप रेडी है ना? तो चलिए क्वेश्चन आंसर की तरफ चलते हैं। अब हमारा क्वेश्चन आंसर है B one point one think and tell, answer the following questions. निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक नंबर क्वेश्चन है, why is the Sikkim considered a tiny state? Sikkim को छोटा राज्य क्यों माना जाता है? तो इसका आंसर होगा Sikkim has only five lakh forty thousand four hundred ninety three inhabitants and a total area of seven thousand ninety six square kilometres. It is the least populated state of India, so Sikkim is considered as a tiny state. मतलब यहाँ की जनसंख्या बहुत कम है और यहाँ का क्षेत्रफल भी बहुत कम है, इसलिए इसे छोटा स्टेट, इसलिए इसे छोटा राज्य का दर्जा दिया गया है। सेकेंड क्वेश्चन है, by which plateau is Sikkim bounded in the north, what is the north of India? मतलब उत्तर में सिक्किम किस चीज से घिरा है, भारत के उत्तर दिशा में क्या है? इसका आंसर होगा in the north Sikkim is bounded by the Tibetan plateau, in the north of India lies the Himalayas. मतलब सिक्किम उत्तर दिशा में तिब्बतन पठार से घिरा हुआ है और भारत के उत्तरी दिशा में हिमालय है। तो हमारा तीसरा क्वेश्चन है, when did Sikkim become a state of India, when did Bihar become a state? Sikkim Bharat का एक राज्य कब बना, बिहार कब राज्य बना? इसका आंसर होगा Sikkim become a state of India in the year 1975, Bihar become a state 100 year ago in 1912 on 22 March, so we celebrate 22 March as Bihar Day. मतलब सिक्किम जो है 1975 में भारत का एक राज्य बना, जबकि बिहार को 100 वर्ष पहले ही राज्य का दर्जा दे दिया गया था। 22 मार्च 1912 को यह उड़ीसा से अलग हुआ था, इसलिए हम लोग 22 मार्च को बिहार दिवस के रूप में मनाते हैं। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, the word Sikkim is a combination of which two word? यानी सिक्किम शब्द किन दो शब्दों के मेल से बना है? What do they means, उसका मतलब क्या होता है? Can you tell how has Bihar got its name? क्या आप बता सकते हैं कि बिहार का नाम कैसे पड़ा? इस चार नंबर प्रश्न का आंसर होगा the word Sikkim is a combination of two words Su and Khim. यानी सिक्किम शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, सु और खिम से। Su means new and Khim means palace और हाउस। सु का मतलब होता है नया और खिम का मतलब होता है महल या घर। So the word Sikkim means new palace और हाउस, इसलिए सिक्किम वर्ड का मतलब होता है नया घर या महल। Bihar got its name from the Vihar, there were many Buddha Vihar in Bihar. Bihar जो है विहार शब्द से मिलकर बना है, यहाँ बहुत सारे बुद्धा विहार हैं। Because of this Vihar Bihar was named after them, इसलिए विहार से यह बिहार बन गया, बिहार बिकम बिहार। पांच नंबर क्वेश्चन है, who are the prime inhabitants of Sikkim?
मतलब सिक्किम के प्रमुख निवासी कौन है? Lepcha the Nepalese and the Bhutia are the prime inhabitants of Sikkim. यानी लेप्चा, नेपाली और भूटिया वहाँ के प्रमुख निवासी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है think and write B two point one say whether the following are true और false according to the passage write T for true and F for false. यानी यहाँ जो पैसेज दिए गए हैं इसमें यह देखना है कि कौन सत्य है और कौन असत्य है। असत्य के लिए फॉल्स लिखना है और सत्य के लिए ट्रू यानी टी लिखना। एक नंबर क्वेश्चन है Sikkim is tiny mountainous state in west Himalayas. क्या सिक्किम पश्चिम हिमालय का एक छोटा सा पहाड़ी राज्य है? तो यह फॉल्स है, क्योंकि सिक्किम जो है वह पूर्वी राज्य है। सेकंड क्वेश्चन है Sikkim become the twenty first state of India in 1975। यानी सिक्किम जो है भारत का इक्कीसवां राज्य बना उन्नीस सौ पचहत्तर में। नहीं, यह भी फॉल्स है, यह बाईसवां राज्य बना, एफ लिखेंगे। तीसरा है Gangtok is the capital of Sikkim. Gangtok Sikkim की राजधानी है। हाँ, यह ट्रू है, गंगटोक सिक्किम की राजधानी है। चौथा नंबर क्वेश्चन है English and Hindi are not spoken in Sikkim. यानी इंग्लिश और हिंदी, अंग्रेजी और हिंदी जो है वह सिक्किम में नहीं बोला जाता है। नहीं, यह फॉल्स बात है, वहाँ इंग्लिश और हिंदी बोला भी जाता है और समझा भी जाता है। पांच नंबर है Sikkim is the biggest producer of cardamom in India. मतलब भारत में सिक्किम जो है वह इलायची का बहुत बड़ा उत्पादक राज्य है। हाँ, यह ट्रू होगा। छह नंबर क्वेश्चन है the mineral mines in Sikkim are gold and silver. क्या सिक्किम में जो खनिज उत्पन्न होते हैं वह सोना और चांदी है? नहीं, यह फॉल्स है, वहाँ सोना और चांदी नहीं होते हैं। सात नंबर क्वेश्चन है the people of Sikkim mostly follow Hindus. क्या सिक्किम के लोग मुख्य रूप से हिंदू धर्म को ही पालन करते हैं? नहीं, यह भी फॉल्स है, वहाँ के लोग बुद्धिज्म को पालन करते हैं, यह फॉल्स हुआ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है B two point two answer the following question in about thirty word. निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर तीस शब्दों में दे। फर्स्ट क्वेश्चन है write the boundary of Sikkim. Sikkim के सीमा के बारे में लिखिए। तो इसका आंसर होगा Sikkim is the bounded by Tibetan plateau in the north direction. Sikkim जो है वह उत्तर से तिब्बत के पठार से घिरा हुआ है। The Chumbi valley of Tibet and the kingdom of Bhutan is in the east. यानी पूरब दिशा से वह चुम्बी वैली और भूटान के सीमा से घिरा हुआ है। Nepal is in the west and Darjeeling in the south direction. Nepal इसके पश्चिम दिशा में है और दार्जिलिंग इसके दक्षिण दिशा की चौहद्दी में है। अब इसी में का दूसरा क्वेश्चन है what is the Tibetan name of Sikkim, what does it means. मतलब सिक्किम का तिब्बतन नाम क्या है और इसका मतलब क्या होता है। तो इस सेकेंड नंबर प्रश्न का आंसर होगा the Tibetan name of Sikkim is Dangjong. Literally it means the valley of rice. यानी सिक्किम का तिब्बतन नाम जो है वह देंगजोन है, इसका मतलब होता है वैली ऑफ राइस यानी चावल की घाटी। अब उसी बी टू पॉइंट टू के दो क्वेश्चन इधर भी हैं, तीन और चार। तीसरा नंबर क्वेश्चन है which is the guardian deity of Sikkim, what do you know about it. Sikkim के संरक्षक देवता कौन है, आप इसके बारे में क्या जानते हैं। तीन नंबर क्वेश्चन का आंसर होगा Kanchenjunga is regarded as the deity of Sikkim, it is the world third highest peak. मतलब कंचनजंगा जो है वह सिक्किम की रक्षा करता है, रक्षक देवता है और यह तीसरा सबसे हाई पीक भी है। चार नंबर क्वेश्चन है what are the chief flora and fauna found in Sikkim. Sikkim में पाए जाने वाले प्रमुख वनस्पति और जीव क्या हैं? तो इस चौथे क्वेश्चन का आंसर होगा chief flora found in Sikkim are rhododendron the state tree, orchid, fig, banana, sal tree and bamboo. मतलब प्रमुख वनस्पति के रूप में रोडोडेंड्रॉन, ऑर्चिड, फीग, केला, साल ट्री और बांस पाया जाता है। Chief fauna are snow leopard, musk deer, bharal, Himalayan tahr, the real panda ETC. मतलब प्रमुख रूप के जीव में वहाँ बर्फीले चीता, मस्क डियर यानी कस्तूरी हिरन, भोरल, हिमालयन तहर, द रेड पांडा इत्यादि पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है B two point three answer each of the following question in not more than fifty word. निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग पचास शब्दों के अंदर ही देना है। फर्स्ट क्वेश्चन है how many district are there in Sikkim. Sikkim में कितने जिले हैं? Write them with their respectively headquarter, उनको उनके मुख्यालय के नाम के साथ लिखे। Do you know how many district are there in our state. क्या आप बता सकते हैं कि हमारे राज्य बिहार में कितने जिले हैं? तो इसका आंसर होगा Sikkim is divided into four district, East Sikkim, West Sikkim, North Sikkim and South Sikkim. Sikkim को चार भागों में बांटा गया है, पूर्वी सिक्किम, पश्चिमी सिक्किम, उत्तरी सिक्किम और दक्षिणी Sikkim. The district headquarter are Gangtok, Gangjeong, Mangan and Namchi respectively. वहाँ के उन चारों जिलों के मुख्यालय क्रमशः इस प्रकार हैं Gangtok, Gangjeong, Mangan and Namchi. In our state Bihar there are thirty district. हमारे बिहार राज्य में अड़तीस जिले हैं। नेक्स्ट दूसरा क्वेश्चन है which bird are found in Sikkim, name some of them. Sikkim में कौन कौन से पक्षी पाए जाते हैं, उनमें से कुछ का नाम बताएं। तो इस सेकेंड नंबर क्वेश्चन का आंसर होगा in Sikkim many kind of bird are found, among them are. यहाँ बहुत प्रकार के चिड़िया पाए जाते हैं, the Himalayan pheasant, the snow partridge, the snow rooster, the lammergeier and griffon vulture as well as golden eagles, koel, flowers, woodcock, sandpipers, pigeon, babblers and rooster. यहाँ ये सब प्रकार के प्रजाति के पक्षी पाए जाते हैं। नंबर क्वेश्चन है write about the inhabitants and languages of Sikkim. Sikkim के निवासियों और भाषाओं के बारे में लिखिए। तो इस तीसरे नंबर प्रश्न का आंसर होगा the prime inhabitants of Sikkim are the Lepcha, the Nepali and the Bhutia. यानी सिक्किम में तीन प्रकार के जाति रहते हैं, लेप्चा, नेपाली और Bhutia. Nepali is the language franca of Sikkim. Nepali यहाँ का मुख्य भाषा है। English and Hindi are also spoken there. Other language spoken in Sikkim are Bhutia, Gurung, Lepcha, Limbu, Magar, Newari, Rai, Sherpa, Sunuwar and Tamang. यहाँ ये सब क्षेत्रीय भाषा भी इसके बोले जाते हैं।
फोर नंबर क्वेश्चन है which are the main festival of India, can you name some festivals of Bihar. Bharat में प्रमुख त्यौहार कौन कौन से हैं, क्या आप बिहार के कुछ त्योहारों के नाम बता सकते हैं? तो इस चौथे क्वेश्चन का आंसर होगा the main festival of India are Holi, Diwali, Dussehra, Eid, Christmas. Some festival of Bihar are Chhath, Holi, Diwali, Dussehra, Rakhi ETC. यानी भारत के मुख्य पर्व के रूप में है होली, दिवाली, दशहरा, ईद और क्रिसमस। कुछ बिहार के पर्व हैं छठ, होली, दिवाली, दशहरा, राखी इत्यादि। अब यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है word study, filling the blanks with the suitable word from the box. इस बॉक्स में से सुटेबल वर्ड को चुनकर इसमें भरना है। फर्स्ट क्वेश्चन है Sikkim is in the heart of Himalaya, यानी ईस्टर्न हिमालय, यानी सिक्किम पूर्वी हिमालय के गोद में बसा है, यहाँ ईस्टर्न लिखेंगे। सेकेंड है लिटरेली गैंगटोक मीनिंग्स, तो यहाँ लिखेंगे हाई हिल, यानी ऊंची चोटी के रूप में उसको माना जाता है। गैंगटोक का मतलब होता है ऊंची चोटी। तीसरा नंबर क्वेश्चन है the orchid dendrobium nobile is the state flower लिखेंगे यहाँ ऑफ सिक्किम, यानी ऑर्चिड डेंड्रोबियम को सिक्किम के प्रमुख फूल के रूप में माना जाता है। चार नंबर क्वेश्चन है the minerals mined in Sikkim are copper, dolomite ETC, यहाँ माइनेड लिखेंगे। पांच नंबर क्वेश्चन है the people of Sikkim mostly Buddhism follow, यहाँ फॉलो लिखेंगे क्योंकि वहाँ के लोग बौद्ध धर्म को प्रमुख रूप से मानते हैं। सिक्स नंबर क्वेश्चन है the popular of Sikkim Losar Losoong ETC, Losar Losoong क्या है? फेस्टिवल है, तो लिखेंगे यहाँ वहाँ के प्रमुख फेस्टिवल के रूप में है लोसार और लोसुंग इत्यादि। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ कुछ जंबल वर्ड दिए गए उसको रीचेंज करना है, यानी कुछ उलझे शब्द दिए गए हैं जिसको शुद्ध करना है, पुनर्व्यवस्थित करना है। जैसे एक आपके लिए दिया गया है यहाँ V A Y L L E, इसको अगर शुद्ध करते हैं तो होगा वैली, वैली मीन्स होता है घाटी। तो हम आगे अब इनको सुधारते हैं। ऊपर जो यह उलझा वर्ड है इसको अगर हम पुनर्व्यवस्थित करते हैं होता है माउंटेनस, माउंटेनस का मतलब होता है पहाड़ी। उसके बाद इसको अगर हम पुनर्व्यवस्थित करेंगे तो होगा बाउंडेड, बाउंडेड का मतलब होता है घिरे हुए। इसको सुव्यवस्थित करते हैं तो होगा वेस्ट, वेस्ट का मतलब होता है बढ़िया या अच्छा सुंदर। इसको सुव्यवस्थित करेंगे तो होगा फेस्टिवल, फेस्टिवल का मतलब होता है पर्व। इसको सीधा करेंगे तो होगा माइन, माइन मतलब मेरी। अब आगे हम लोग देखते हैं, लिखा है match the following given in column A with their meanings of column B, यानी इस बॉक्स में जो वर्ड दिया है उसको कॉलम ए को कॉलम बी से मिलाना है या इसको इसके साइनोनेम यानी पर्यायवाची शब्द से मिलाना है। तो इसको हम लोग मिलाते हैं। एक नंबर में है आपको टीनी, टीनी का मतलब होता है छोटा, टीनी को मिलाएंगे छोटा वाले से, स्मॉल, स्मॉल मतलब मतलब होता है छोटा। उसके बाद दो नंबर है किंगडम, किंगडम का मतलब होता है राज, राज को मिलाएंगे एम्पायर से, एम्पायर का मतलब भी होता है राज से संबंधित। उसके बाद है बर्डन, बर्डन का मतलब होता है बोझ, बोझ को मिलाएंगे लोड से, लोड का मतलब भी होता है बोझ। उसके बाद होता है बाउंडेड, बाउंडेड का मतलब होता है घिरा हुआ, घिरा हुआ को मिलाएंगे सराउंडेड, इसका मतलब भी होता है घिरा हुआ आसपास।
उसके बाद है प्रोड्यूसर। प्रोड्यूसर का मतलब होता है उत्पादक। उत्पादक को मिलाएंगे ग्रोवर से, यानी यह भी उत्पादक। अगला क्वेश्चन है ग्रामर से, fill in the blanks with the suitable preposition given in the box below. इस बॉक्स में जो प्रीपोजिशन दिया गया है उनको इस सेंटेंस में भर के इसको पूरा करना है। लिख रहा है he has come here for treatment, तो इसमें लिखेंगे फॉर। उसके बाद है स्विच द लाइट, तो यहाँ लिखेंगे ऑफ। उसके बाद कह रहा है our MP is hunger strike, यानी हमारे नेताजी जो हैं वह हंगर स्ट्राइक व भूख हड़ताल पर हैं, तो यहाँ ऑन लिखेंगे। उसके बाद Seema is fond of sweet. E number है look at the picture, at लिखेंगे। उसके बाद है एफ नंबर है आई प्रीफर टी कॉफी, तो इसमें लिखेंगे टू। इस प्रकार हम लोगों ने इस नवे चैप्टर सिक्किम को पूर्ण रूप से हिंदी ट्रांसलेट करके पढ़ा, सभी क्वेश्चन आंसर को बनाया। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें तथा कमेंट करके यह बताएं कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगता है, आप कहां से देख रहे हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।